बॉलीवुड के जितने भी क्रिटिक्स ने हर हर गंगे की तारीव की सब ने ये कहा कि बूचपुरी इंडस्ट्री अब अपने आपको सीरियस ले रहे हैं यही क्या कम बात है जी आज हम भी स्ट्रीजर की बात करेंगे हाँ हम जानते हैं हम लेट हैं लेकिन देर हैं दुरु सब ने ये कहा कि बोचपुरी इंडस्ट्री कि हर एक कहानी एक जैसी होती है और वहां पर बदले जाते हैं तो सिर्फ हीरो और हीरोईन के कपड़े अधर्वाइज आप देख लेंगे तो हर एक कहानी आपको एक जैसी ही वालूम देखेगी लेकिन अब अगर बात हर हर गंग के तहत ये फिल्म रिलिजगी पाच भासाओं में और आपको बता दे जिस तरह के वीएफ Gothic का इस्तिमाल किया गया है फिर वो चाहे और उन्ने वाटर पावणसिंग का सीन हो फिर वो चाहे फाइटिंग सीन हो सभी पर जबर जबर्दस्ट अग्स का इस्तिमाल किया गया है आपको ये भी बता दें कि पावस्टार पावंसिन ने इस पर महनत भी बहुत की है और वो दिख भी रहा है आपको आगे ये भी बताना चाहेंगे कि फिल्म की स्चोरी इस ट्रीजर के माध्यम से ही खुल जाती है लेकिन आपको एक सस्पेंस बनाये रखती है ये फिल्म आप अगर जब थेटर में रिलीज होगी देखेंगे तो यकीन मानिये आपको एक भोजपुरी का नया रूट दिखेगा वैसे अभी हम ये जानते हैं कि ट्रीजर ने तो हंगामा मचा दिया है ट्रेलर भी हंगामा मचाएगा फिर फिल्म भी आएगी तो वो धमाल करेगी क्यू स्टारी लाल यादो और दिनियस लाल यादो निरहुआ जैसे कलाकारों को धन्यवाद करना चाहिए वैसे हम आपको कहेंगे कि ट्रीजर देखिए पाच में से चार स्टार तो आप हस्ते हस्ते देंगे एक स्टार कहां काटा जाएगा भाई जिस तरह से अपने कंधे पर उ पुछपरी जिकत की होटर मसाले दर गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकल न भूलिये